दोस्तों, चीन की दुर्गति से मुनाफे के जो अवसर उभर रहे हैं उनकी चर्चा करने के पहले आप देख लीजिए चीन का करेला नीम चढ़ता हुआ। एक तरफ आईएमएफ की वरिष्ठ अधिकारी का कहना है कि चीन ने अपने आप को रीइन्वेंट करना चाहिए। अगर चीन समस्याओं से बाहर निकलना चाहता है तो चीन ने अपना रास्ता बदलना होगा, ये आईएमएफ कह रहा है। परंतु ये लगता है कि ये बिन मांगी सलाह चीन के बहरे कानों पर पड़ी है, क्योंकि दोस्तों आप स्वयं देख लीजिए, चीन ने कहा है कि जो भी गवर्नमेंट कंप्यूटर्स होते हैं उसमें अमेरिकन एएमडी की चिप नहीं लगेगी। मतलब America और चीन की जो इकोनॉमीज हैं वो डिकपल हो रही हैं, डिकपलिंग स्पीड बढ़ रही है। ये दोनों ही अर्थव्यवस्थाएं विश्व की दो दिग्गज अर्थव्यवस्थाएं साथ मिलकर नहीं चल रही हैं, एक दूसरे से टकरा रही हैं। ये जो समस्या बढ़ रही है उसमें हमारे लिए प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटीज उभर रही हैं। मान्यवर, चर्चा करेंगे IdeaForge की। डिस्कशन आगे बढ़ाने के पहले ध्यान से सुनिएगा, IdeaForge पर हमने अपने क्लाइंट्स को बाइंग रिकमेंडेशन दी हुई है, चार्ट एनालिसिस भी साझा किया हुआ है इनके साथ, इसलिए इस वीडियो के माध्यम से हम फ्री में IdeaForge में खरीदने बेचने की राइट ऑफ रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं। फ्री में टिप श्रीमान ना तो कभी हम देते हैं ना कभी देंगे। अब महोदय आपका सवाल होगा कि IdeaForge की आज अचानक चर्चा क्यों कर रहे हैं, जबकि मीडिया में तो कोई डिस्कशन है ही नहीं। तो दोस्तों, IdeaForge जो अभी तक डिफेंस के ड्रोन बनाया करती थी, जो आपने गांवों में देखा होगा, आप में से जो लोग ग्रामीण परिवेश से जुड़े होंगे उनको ये बात पता होगी कि प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना के अंतर्गत गांवों में ड्रोन के माध्यम से लैंड होल्डिंग कहाँ किसकी है ये पता लगाया जा रहा है, कंफर्म किया जा रहा है। तो प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना में IdeaForge के ड्रोन्स का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जा रहा है, किंतु यह खबर पुरानी है। नई खबर यह है कि 100 किलोमीटर तक 100 किलोग्राम वजन ले जाने वाले जो लॉजिस्टिकल ड्रोन्स हैं वो भी बनाने जा रही है IdeaForge। तो अब आप देख लीजिए कि IdeaForge जो केवल अभी डिफेंस सेक्टर पर डिपेंडेंट थी कि रक्षा क्षेत्र से धंधा मिलेगा तभी हम ग्रो करेंगे, तो वो तो है ही, साथ में लॉजिस्टिक की फील्ड में बड़े पैमाने पर ड्रोन्स की डिमांड रहेगी और उस जरूरत को पूरा करने जा रही है IdeaForge। अब महोदय आप अपने कान खड़े कीजिए खरगोश की तरह। कारण यह है कि America में भी IdeaForge अपने ड्रोन्स सप्लाई कर रही है। America और चीन में 36 का आंकड़ा हो रखा है। अमेरिकन सरकार एवं लोग चीनी ड्रोन्स खरीदने के पहले 100 बार सोचते हैं। तो पूरे के पूरे अमेरिकन मार्केट में ड्रोन सप्लाई करने के लिए पहले से ही IdeaForge प्रयासरत है।
गौर करने वाली बात यह है कि IdeaForge के ड्रोन में एक कंपोनेंट भी चीन से लिया हुआ नहीं है। चीन, जिसे आजकल ज्योग्राफी ऑफ कंसर्न कहा जाता है, चीन के कंपोनेंट जिस प्रोडक्ट में लगे होते हैं लोग उसे खरीदने से कतराते हैं। तो IdeaForge ने पहले ही तय कर लिया है कि ना बांस रहेगा ना बजेगी बांसुरी, इसलिए उनके सभी प्रोडक्ट China मुक्त हो चुके हैं। तो IdeaForge भविष्य की उड़ान के लिए तैयार हो रही है। आपका कहना हो सकता है कि श्रीमान ये कंपनी महंगी है, सौ का प्राइस टू अर्निंग है। तो महोदय ये नया धंधा है, ग्रोथ वाला बिजनेस है, तो यहाँ तो वैल्यूएशन ज्यादा ही रहेंगे। महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आप IdeaForge का चार्ट देखें श्रीमान, तो आपको साफ-साफ दिखेगा कि कहाँ बारह सौ के लेवल से गिर के ये सात सौ आठ सौ के लेवल पर अभी खड़ा हुआ है। काफी करेक्शन हो चुका है, अभी कंसोलिडेटेड हो रहा है। संभावना है कि बॉटम बन जाएगी और फिर ये ऊपर उड़ेगा। हमारे जो भी विद्यार्थी हैं वो ध्यान से सुनिएगा, लॉजिस्टिक्स सेक्टर में एंट्री की खबर के चलते अगर कल IdeaForge का शेयर अनाप शनाप खुले तो आपको चढ़ चढ़ के नहीं खरीदना है। सप्लाई प्रेशर है, समय लेगा शेयर ऊपर चढ़ने के पहले। तो आप बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी जो हमने आपको पढ़ाई हुई है उसको डिप्लॉय करने के लिए मध्यम से लंबे अवधि के निवेश के लिए IdeaForge को अपने राडार पर रख सकते हैं। महत्वपूर्ण बात दोस्तों यह है, होली का अवसर है, पचास फीसदी डिस्काउंट जो हमारे सभी कोर्सेज पर मिल रहा था वो आज श्रीमान आज समाप्त होने जा रहा है, इसलिए देरी मत कीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर एवं ऑप्शंस कोर्स अभी के अभी बिना देरी किए ज्वाइन कर लीजिएगा।